मेरे परम पिता के पुत्र हो, मेरे परम पिता के पुत्र हो, या हो कोई अवतार। मेरे परम पिता के पुत्र हो, या हो कोई अवतार। हे ईश्वर के पुत्र तेरी है महिमा अपरंपार, महिमा अपरंपार, तेरी महिमा अपरंपार।
हे मनुष्य, जब आप जान रहे हैं कि Bhagwan Kalki जी आ रहे हैं, तो क्या आप अपनी तैयारी कर लिए हैं? जो व्यक्ति तैयारी नहीं किया है तो इस वक्त वे क्या सोच रहे हैं? Bhagwan Kalki केवल उन्हीं व्यक्तियों के लिए आ रहे हैं जो व्यक्ति तैयार हैं। जो व्यक्ति पहले से तैयार हैं, केवल उन्हीं व्यक्तियों को Bhagwan Kalki जी अपने साथ निजधाम लेकर जाएंगे। जो व्यक्ति तैयार नहीं है, Bhagwan Kalki उन सबको अपने साथ निजधाम लेकर नहीं जाएंगे। आपको मालूम है कि उनको वे क्या जवाब देंगे? वे कहेंगे कि तुम कौन हो, मैं तुम्हें नहीं जानता। Bhagwan Kalki आ रहे हैं केवल उसके लिए जो तैयार हैं, लेकिन वे संसार के लिए नहीं आ रहे हैं। इसीलिए हे संसार में बिखरे हुए लोगों, आप बहुत ज़्यादा खुश मत होइए। आपको मालूम है कि धर्मशास्त्र मत्ती अध्याय 25 का श्लोक 1 से 13 क्या कहता है? धर्मशास्त्र मत्ती अध्याय 25 का श्लोक 1 से 13 यह कहता है कि परमेश्वर का राज्य उन 10 कुंवारी लड़कियों के समान होगा जो अपनी मसालों को लेकर दूल्हे से भेंट करने के लिए निकली थी।
अब प्रश्न यह उठता है कि क्या आप इन दृष्टांत को जानते हैं? अगर यदि जानते हैं तो क्या कभी इस बात पर आपने गौर फरमाया है? अगर नहीं तो इस दृष्टांत को एक बार आप फिर से ध्यान से सुनिए, मैं आपको बता रहा हूँ। एक बार दस कुंवारी लड़कियाँ भगवान से शादी करना चाहती थी, जिसमें पाँच बुद्धिमान थी और पाँच मूर्ख थी। वो दसों लड़कियाँ हाथ में मसाल लेकर भगवान से शादी करने गुफा में पहुँची। जो पाँच मूर्ख लड़कियाँ थी वे अपने साथ मसाल लेकर तो गुफा में आई थी, परंतु अपने साथ मिट्टी तेल लेकर नहीं आई थी। परंतु जो पाँच बुद्धिमान लड़कियाँ थी वे अपने साथ मसाल भी लेके आई थी तथा मिट्टी का तेल भी लेकर आई थी। जब शाम हुई तो दसों लड़कियों ने अपनी अपनी मसालें जला ली। भगवान को आने में देर हो गई तो उन सब लड़कियों को नींद आने लगी और सो गई। आधी रात को धूम मची, देखो दूल्हा आया, दूल्हा आया, उनसे मिलने चलो। तब वे लड़कियाँ अपनी अपनी मसालें ठीक करने लगी। मसालें बुझने लगी थी, इसीलिए जो पाँच बुद्धिमान लड़की थी वह अपने मसाल में मिट्टी तेल डालने लगी। परंतु जो पाँच मूर्ख लड़की थी उनके मसाल बुझने लगे, इसीलिए उस पाँचों ने बुद्धिमान लड़कियों से बोली, हे बहन, मेरे मसाल बुझने लगी है, मुझे थोड़ा मिट्टी तेल दे दो। पाँच बुद्धिमान लड़कियों ने जवाब दी कि हे बहन, मेरे पास इतने अधिक मिट्टी तेल नहीं है जिससे कि हम दोनों आदमी मसाल जला सकें, इसीलिए तुम बाजार जाकर अपने लिए मिट्टी तेल खरीद लो। जब पाँचों मूर्ख लड़कियाँ मिट्टी तेल खरीदने बाजार गई, उसी समय भगवान गुफा में आ गए। जो पाँचों बुद्धिमान लड़कियाँ तैयार थी, भगवान उनसे शादी कर लिए।
और उसे अपने रथ में बैठाकर रथ का द्वार बंद कर लिए तथा वे वहां से चल दिए। रास्ते में वो पांचों मूर्ख लड़कियां भगवान के रथ को जाते देखकर चिल्लाने लगी, हे भगवान जी, रुको रुको रुको। वो पांचों लड़कियां बोल उठी, हे स्वामी, हम सब भी आपसे शादी करने आए थे। हम लोगों का मसाल बुझने लगी थी, इसीलिए हम लोग मिट्टी तेल खरीदने के लिए बाजार आ गए। कृपया रथ का द्वार खोलिए और मुझसे भी शादी कर लीजिए तथा मुझे भी अपने साथ रथ में बैठाकर ले चलिए। भगवान ने जवाब दिया, तुम कौन हो? मैं तुम्हें नहीं जानता। अब प्रश्न यह उठता है कि जब Bhagwan Kalki जी आपसे इस तरह बोलेंगे तो आपको उस वक्त कैसा महसूस होगा? जरा सोचो। जो जो व्यक्ति Bhagwan Kalki जी के आगमन के बारे में सब कुछ जान लिया लेकिन अपने आप को तैयार नहीं किया, तो भाई वो भी मरेंगे। जो जो व्यक्ति Bhagwan Kalki जी को आते हुए देखेगा लेकिन पहले से तैयार नहीं है तो वो भी मरेंगे। और जो जो व्यक्ति Bhagwan Kalki जी के आगमन की बात तो सुना लेकिन उनको मानने से इनकार कर दिया तो वो भी मरेंगे। और जो व्यक्ति उनके बारे में सुनना पसंद ही नहीं करते हैं वो तो निश्चित ही मरेंगे। सबसे मुख्य चीज आपकी तैयारी है। Bhagwan Kalki जी के लिए सबसे ज्यादा यही महत्व रखता है। अब Ishwar Putra Aadishri Arun आपसे यह पूछता है कि क्या आप अपनी तैयारी कर लिए हैं? अगर नहीं तो सब काम छोड़कर सबसे पहले आप अपनी तैयारी कर लीजिए। तथास्तु, अर्थात ऐसा ही हो।
मेरे परम पिता के पुत्र हो, मेरे परम पिता के पुत्र हो, या हो कोई अवतार। मेरे परम पिता के पुत्र हो, या हो कोई अवतार। हे ईश्वर के पुत्र तेरी है महिमा अपरंपार, महिमा अपरंपार, तेरी महिमा अपरंपार।